नमस्कार दोस्तनों स्वागत करने हूँ आप से भी कर शिक्षा प्रवामे तो दोस्तों जैसा कि अब आपके exam start होने वाले हैं, midterm exam start होने वाले हैं तो उससे पहले हम लोग अपना पूरा सले बस कर लेंगे painting class 12 का जिसके अंदर आपका पहला चेप्टर है राजिस्थानी लगू-चित्रशेली लगू-चित्रशेली ओ पर बेस आपका जो मीटम एक्जाम है वो होने वाला है और चार लगू-चित्रशेली ओ पर अधारित प्रश्न आपसे यहाँ पर पूछे जाएंगे जिसके अंदर पहली है राजिस्थानी, दूसरी पहाडी, तीसरी मुगल और चौथी दक्षणी बात कर लेते हैं लगू चितरशली क्या होती है तो उससे पहले अगर आप शिक्षा प्रवा पर पहली बार आए हैं आपने शिक्षा प्रवा को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप शिक्षा प्रवा को सब्सक्राइब कर ले आपने sample paper, model desk paper, practice paper, previous year question papers, आपकी marking scheme और बाकी CBC updates के लिए इसके साथ ही साथ यहां पर हम लोग पढ़ते हैं painting का, slay bus 9, 10, 11, 12 का जानते हैं इसको हम इंग्लिश में miniature printing भी बोल देते हैं तो इंग्लिश की बात करें तो उसमें वर्ड आ रहा है mini और जो हिंदी में बोल रहे हैं वो बोल रहे है लगू तो लगू माने भी छोटा और mini माने भी छोटा यानि छोटे आकार के चित्रों को लगू चित्र शेली बोला जाता है इससे पहले क्या होता था जो हमारे चित्र बनते थे वो बड़े area में बनते थे यानि कि प्रगतिहसिक काली चित्र जो है वो शिलाओं पर बने है इसके अलावा गुफाओं में चित्र बने है तो बड़ी बड़ी दिवारों पर मंदिरों पर चित्र बने है लेकिन जब उन्ही चित्रों को छोटे आकार में ताड़ पत्रों पर बनाया गया या फिर पुस्तकों पर बनाया गया कागच पर बनाया गया तो वो हो गए छोटे आकार के चितरों और उसको बनाने का कारण क्या था कि बाहर से जो आकरांता थे उन्होंने आना शरू कर दिया था और यहां पर चीजों को तहश नहस करना शरू कर दिया था तो कलाकारों ने और राजाओं ने क्या सोचा कि हम उनको पुस्तकों में सुर ये सब्सक्स चुरूत कर भूजख शुरूत को बनने तो पंदरमी चताबदी से बिटा इन लोगों कीमिंग हुई है और राजस्थान में एक जगा है मेवार, जहां पर इन चित्रों की शुरुआत हुई, राजस्थान के इन चित्रों की शुरुआत हुई, और किस का चित्र यहां पर बना हुआ तो जैन धर्म का एक ग्रण है कल्प सुत्र, उससे इन चित्रों की शुरुआत राजस्थान में मानी जाती है इसके अलावा एक चितर है सुपासन चर्यां सुपासन चर्यां में एक ऐसा ग्रंथ है जिसके अंदर सबसे पहले चितर बनाए गए थे राजस्थानी शैली में कौन से चितर लगोचितर अब इनकी कुछ अलग-अलग विशेष्टाएं होती हैं देखें हम सारी विशेशनाई हैं सबसे पहले उनके जो चहरे हैं उनके अंदर प्राण हैं भाव हैं तीक ही नाक नक्ष जैसे की राजस्थानी चितरों में होते हैं रोबिली आकरतियां मतलब पुरुष की आकरतियां तो अच्छी बड़ी-बड़ी मूचे हैं उनकी इसके अलावा मानविय समवेग यानि की समवेग मतलब हमारे जो इमोशन्स हैं उनका बहुत अच्छे से प्रस्तुति करण किया गया है सशक्त रेखांकन है बहुत संदर र चटक रंग भरे गए है जैसे कि बहुत जादा जासे नारंगी रंग पीला रंग रंग लाल रंग अंतल जो एट्रेक्ट करते हैं बहुत जादा चंकी ले चटक रंगो का प्रियोग राजिस्थानी शेली के मेवार उपकेंद्र है वहां पर किया गया है क्यूंकि मेवार सबसे पहले चितर बनने शुरू है तो महाँ पर प्यूर कलर इस्तिमाल किये कला कारने इसी कारण कहा जाता है कि यहां की जो शेली है मेवार की जो शेली है उसमें लोग कला का पुट बहुत जादा रहा लेकिन उसके बाद धीरे-धीरे-धीरे-धीरे कला कारने प्रियोग अपने चित्रों में किया है तो जो उपकेंद्र आपके इस लेबस में है एक तो मेवार हमने एक तरह से जानी लिया कि पंदरी शताबदी में सबसे पहले राजस्थाम में जहां चित्र बने थे तो वो मेवार में बने थे और यहां इस मेवार्शली के जो प्रमुख चित्रकार हैं वो हैं साहबदीन और मनोहर और जो सबसे सुन्दर ग्रंथ चित्रित मेवार्शली में किया गया है वो है पालम भागवर्थ इसके अलावा जो और ग्रंथ भी मेवार्शली में चित्रित किये गये हैं वो है गीत बोविंद, डोला मारू, रसमंजरी, ठीक है, रसिक प्रिया, सूर सागर, रमायन, बिहारी सत्से, ठीक है, ये वाले जो ग्रंथ है, पुरान है, इनको भी चितरत किया गया है, अब मेवाण शेली में कहां कहां पर, मेवाण बहुत बढ़ा है, तो उन मेवाण में कहां कहां पर लगूँ चितर बने, तो शाहपुरा में बने प्रताब, गरदेव, गरण नाथ द्वारा, इसके अंदर नाथ द्वारा सबसे ज्यादा फेमस, इसलिए है, क्यूंकि नाथ द्वारा में पिछवाई चितरन हुआ है, पिछवाई चितरन क्या होता है, श्री क्रिश्नी की जीवन लीलाओं को चित्रित किया जाता है, रोज वो कपड़े पर चित्र बने होता है और रोज उस परदे को बदला जाता है, तो उसके अंदर भगवान क्रिश्नी की जीवन से संब्दित सभी लीलाएं चित्रित की जाती है, किसी दिन कोई लीला, किसी दिन को बूंदी लगूचित्र शेली जो है वो.. वहाँ यहना बूंदी पहले एक एरिय रजस्तान में होता था लेकिन फिर इसके बाद एक खोज कर्ता ने बताया की बूंदी लगूचित्र अलग है जिन वेशयों पर जो बुधी कला है चितरन हुआ है इसके अलाब व्यक्टी चत्र भी बने हैं इतिहसिक प्रसंग इतिहस्की गठनाव पर दारत जैसे कोई भी वन्ष है शिशोधिया वन्ष है तो शिशोधिया वन्ष की जो पूरी पुरानी एतिहासिक प्रस्ट भूमी है यानि की जैसे की उनका युद्धु कोशल वगेरा तो उस तरह की चित्रों को बोला जाएगा एतिहासिक प्रस्ट और व्यक्ति चित्र सभी चित् यहां पर राजाओं की राणियां या दासियां निवास करती थी। ग्रामिय जीवन के द्रश्य भी बूंदी शेली में बने हैं। बूंदी शेली के क्या विशेष्टा है? मिश्रित रंग यहां पर प्रियोग में लाए गए हैं। सामान में रंग हैं। बारीक पतला रेखांकन हैं। वास्त्विक और काल्पनिक दुनिया के बीच समन्वे दिखाया गया है। इसके अलावा प्रकरती चत्रन भी यहां पर हुआ है। बाकी छेत्रे के मुकाबले मूंदी में अधिक हुआ है। और अगर बूंदी से भी ज्यादा बात की जाये तो कोटा में हुआ है। इसके अलावा नेक्स्ट है जोधपूर लगु चत्रशेली। तो मेवाड की कला परंपरा जोधपूर को विरासत में मिली थी। यानि कि किस से प्रभावित्ती जोधपूर मेवाड से प्रभावित्ती। यहाँ पर जो चत्र बने वो कहाँ पर बने पाली और रागमाला। यह जो यहाँ के प्रारंबिक चत्र है वो बने। इसके अलावे हैं आपर बारा मासा पर रामायन पर देवी देवताओं की पूजा पाठ पर रनिवास जिसको हरम ही बोला जाता है से संबंधी चितर भी जोदपुर शैली में मिले हैं जोदपुर में ही एक जगए है नागोर जहां पर बहुत अच्छे व्यक्ति चितर बने है नागोर का संबंध जोदपुर से ही है चौथा है बीकानेर लगुचितर शैली तो बीकानेर जो लगुचितर शैली है उसके अंदर मुगल कला तत्वों की भरमार है यह इसकी प्रमो कुछेशता है क्योंकि बीकानेर में बहुत सा मुस्लिम शाशा हुआ है काफी लंबे समय तक हुआ है तो वहां पर बहुत से मुस्लिम कलाकार भी आ गए थे जिसके कारण मुगल कला तत्वों का प्रभाव पड़ा इसके अलावा जो यहां पर प्रमुख चितरकार रहे है बीकानेर शैली के मुह है उस्ताद अली रजा साहब दीन रुकनुदिन नूर दीन मुराद तो यह अधिकतर मुगल शैली के कलागार है जिस वज़े से यहां कि जो कला ती रजस्तानी कला में मुगल कला का प्रभाव अधिक देखने के लिए मिलता है कौन से टॉपिक है ज छुत्रांकन कह भीकानेर शैली में आप बहुत इम्पोटेंट आ जाती है आपके किशंगर्लगु चित्र शैली तो किशंचंगर्लगु चित्रसञी उन जिक्षरानी के लिए नुर्वे जसी कारण गया है कि ए वाघे स्में निख्थर था के बैत करते हैं हमेशा बूली ठ और इसी कारण कहा गया है कि किशनगड में नारी सॉंदर पराधारी चत्र बहुत जादा बने हैं कौन थी ये बनी ठनी तो राजा सावंत सिंग बहुत छोटे थे तो उनकी जो केर टेकर थी एक बार किसी दूसरे राज्ये में गई महापर उनको एक दासी पसंद आ गई तो उस दासी को किसके लिए ले आई सावंत सिंग के लिए तो वो दासी सावंत सिंग के साथ ही बड़ी हुई दीरे दीरे और सावंत सिंग की जो आ सकती है वो किसमें आ गई अपनी उस दासी में आ गई ठीक हैं तो यहां पर चित्रकारों ने सावंत सिंग को तो क्रश्न के र यह हमें समाधी भी देखने के लिए मिलती है तो इस सेली के प्रमुख चित्रकार जोते वो है भावानी दास सूरत राम और निहाल चंद निहाल चंद को हम आमायन की प्रशंग आखेट यानी की शिकार के द्रश्य व्यक्ति चित्र बहुत ज्यादा यहां पर बने है ठीक है जिसके अंदर सबसे ज्यादा तो उन्होंने बने ठनी यानी की राधा को ही बनाया है और दूसरा सावन सिंग को क्रशन के रूप में बनाया है नेक्स्ट र खारण से सर्वधिक मुगल प्रभाब अगर भी यानी रसेके ज्यादा मुगल प्रभाब कहीं ब falls वह ज्यापुर के चित्रों में देखने के लिए मिला और कौन से चित्रकारते चैपूर तो मुहम्मध शाह और शाहिव राम शाहिव राम एक स्प्पेशल कलाकारते जैप तो व्यक्ति चित्र पौरानिक प्रश्न, राग रागनिया, रती क्रीडा और इस तरह के कुछ चित्र जो है वो जैपुर शेली में बने हैं बहुत बड़े चितर यहां पर बने हैं आदम कद आकरतीओं के भी चितर मतलब अगर लगू चित्रों में बात की जएए वे लगू चित्र भी सबसे बड़े गहां हैं लगुव इसे छोटे आकार के चितर होते हैं, लेकिन उनी चितरों को अगर थोड़ा बड़ा बना दिया, तो वो बने हैं जयपुर शैली में, इसके बाद जो कोटा लगो चितर शैली हैं, वो अब आपके स्लेबस में नहीं है, छीक है, इसलिए हम कोटा शैली को नहीं पढे आप बेटा हम लोग अध्यन कर रहे हैं आपके चित्रों का जो की चित्र आपके सलेबस में दिये गए हैं राजस्थानी शली के तो इसके अंदर है एक पुरुष आकरती जो की क्रिशन के रूप में बैठी हुई है दूसरी आकरती जो राधा के रूप में बैठी हुई है क् और राधा दूसरे पेड़ के नीचे बैठी हुई है, कृष्ण ने पीले रंगी दूती पैनी हुई है, नीले रंग से कृष्ण के आभा को दिखाया गया है, सर पर मुकुठ है, राधा ने पीले रंग के वस्त्र और लाल या घुलावी रंग के चुनरी हाँ पर ओड़ी तो यह है जूले पर कृष्ण जिसको हमने चितर से समझा अब जूले पर कृष्ण चितर को याद करने के लिए हमें कुछ इंपोर्टन चीज़े याद करनी पड़ेंगे चितरकार है इसके नुरुत दीन काल कागच पर बना है टेंपरा तकनीक में बना है और बीकन ए शेली का ये चितर है वर्तमान में अगर हम इस चितर को देखें तो हमें रास्टर संग्राले नई दिली जाना होगा 1683 इश्वी का ये चितर है सबसे जहले मैं आपको बता दूँ कि आपकी पूरी ही पूरी जो बूख है चाहे वो मिड टम में आपसे कोईशन पूछे जाएंगे चाहे अन्वल टम में पूछे जाएंगे सभी चितर आपके रास्टर संग्राले नई दिली में सुरक्षित हैं सभी मूर्ती रास्टर संग्राले नई दिली में सुरक्षित हैं सिर्फ दो को छोड़कर ठीक है एक तो आएगा आपका फाइनल ट्रम में राम समुदर पामान मर्दन करते हुए जो की रास्टर संग्राले में सुरक्षिद नहीं है और बाकी सारी चीजें आपकी रास्टर संग्राले में रखी गई हैं अब एक वर्ड आया है बिटाई इहां पर टेंपरा टेंपरा क्या होता है तो जो हमारे जल रंग होते हैं वो पारदर्शी होते हैं उन पारदर्शी रंगों को भी अपारदर्शी बनाने की तक्मीक टेंपरा कहलाती है अपारदर्शी कैसे बनाते हैं जब हम किसी एक प्योर कलर में कोई दूसरे कलर का मिक्षन यानि की रेड में अगर हम वाइट मिला दें तो उसके बाद वो हो जाएगा पिंक और थिक हो जाएगा और उसके आरपार देखना संभव नहीं हो पाएगा तो यह कहलाती है टैंपरा तक्निक इसके अलावा क्योंकि यह जो चित्र है इनक की टैंपरा तक्निक लगो चित्रों में जो रंग भरे गए है वो टैंपरा तक्निक में ही भरे गए है चित्र के बारे में हम लोगों ने जो पढ़ाता वहीं आपर लिखा हुआ है बाही और कृष्ण को जूले पर दिखाया गया है वस्त्र रहित है मतलब शरीर के उपरी पर उन्होंने वस्त्र नहीं पहने है फूलों का हार पहना है मोतियों के अभुशन उन्होंने पहने है पीला महीन टुपट्टा उनके कंदे से लटका हुआ है और सिर पर अलंकरत मुकोठ है करमर के नीचे उन्होंने नारंगी रंकी दूती पहनी है जिस पर सफेद रंके छपे हैं इसके अलावा दाइनी और छज्जे पर छट के छज्जे पर राधा को बैठे हुए दिखाया है जिसे की श्रीकरश्न निहार नहीं है इसके अलावा राधा ने जो है लेंगा चोली पहने हुए है तकीये से उन्होंने पीछे आराम देने के लिए अपने शरीर को र हान रखेंगे सेकेंड जो चित्र है आपके स्लेबस में है वो है मारू रागनी मारू रागनी एक कथा है जो उद्पुर शैली में बनाई गई है लेकिन यह जो चित्र है यह आपका मेवाड शैली का चित्र है ठीक है मेवाड में भी मारू रागनी चित्रत की गई है और ब जोदबुर में बहुत जादा रेध है तो महाँ पर घोड़ा तो दोड़ेगा नहीं तो इसकारण वो उट पर सवार होकर के आये हैं और उन्होंने अपने जो राज हमारी है उसको बिठाया है और फिर वो जा रहे है उट को गतिशील मुद्रा में दिखाया है जो राजा है इसको जो ढूला राजा मतलर राजा का नाम है ढूला और रानी का नाम है मारू तो जो ढूला राजा है उन्होंने वाइट कलर का कुर्ता पहना हुआ है और उसके उपर पीले कलर का उन्होंने दुपट्टा लिया है और सर पर जोद्पुरी पगड़ी उन्होंने पहनी पार्दर्शी ओर्णी उन्होंने पहनी हमके साथ ही मुट को चलाने वाला एक सेवक है और दो अंगरक्षक भी हमके साथ जिदके हात में हतियार है गतिशील मुद्रा में चितरिता और पास में सपेज रहन से एक उप्ते को भी दोड़ते हुए दिखाया गया है पीले रंग का प्रियोग प्रेस्ट भुवी में अधिक मातरा में किया गया है तो मारूर आगनी चितर है बिटा शाहब दीन ने बनाया है कागजपर बनाया है ठामी शताबदी का है मेवार उदयपूर केमर का ए टेंपरा टेखनीक का और रास्टर समरालन नेदिली में रखा हुआ है बागी डिटेलिंग के लिए आप वीजो नीचे हैं पर इसका दिया हुआ है आप सभी के पास बुक होगी आप उससे पढ़ सकते हैं हम बहुत ज्यादा अगर इसको एक्स्प्लेइन करेंगे तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी तो हमारा मकसिद है यहां पर कॉंसेप्ट को समझना हमारा नेक्स्ट चित्र है वो है राधावनिठेनी तो आपने इतना ही पढ़ लिया वोगा कि उसको कितना ही बताया जाए तो यह पर मैं आपको बताई दिया कि यह सावंतर सींग जो राजा थे उनकी दासी थी जिन पर उसकी आ सकती थी और ये राधा के रूप में इनको इहाँ पर चितरकार निहाल चंद ने चितरित किया है नारी सॉंदरे की अप्रितम और मतलब बहुत ही सुन्दर एक चितरांकन जिसको बोला जाएगा कि भई सबसे बढ़िया नारी सॉंदरे किया गया है निहाल चंद में किया है और किशंगड में किया और बनीठनी के रूप में किया है गुंग्राले बाल है बनीठनी के तीखे पतले नैननक्ष है अदकुली बड़ी सी आख है नीले रंकी ओर्णी है जिसको उसने अपने सीधे हाथ के माध्यम से उंगली और उठे के माध्यम से पकड़ा हुआ है मोतियों और सोने के आखुशं उसने पहने हुए नाख में बड़ी सी नत है पारदर्शे नीली ओर्णी है नारंगी रंकी जो उसकी चोली है और जो उसका उल्टा हाथ है उल्टे हाथ में उसने कमल की अधखिली कनिया मतलब कमल की दू कनियों को पकड़ा हुआ है हाथ में महावरस उने रचाया हाथ में महंदी उसने रचाई रही है तो यह है आपका बनीठनी चित्र जिसको 1760 में बनाया निहाल चंद ने ठीक है टेमपरा टेकनीक में रास्टर संग्राले में यह रखा हुआ है चित्र के बारे में थोड़ा थोड़ा आप यहां पर पढ़ लेंगे उसके बाद नेक्स्ट चित्र है बिटा आपका चोगान प्लेयर्स तो चोगान प्लेयर्स जो चित्र है उसके अंदर यह आपकी 6 महिला आकरतियां हैं 1,2,3,4,5,6 6 महिला आकरति हैं जो की एक बॉल को पकड़ने का प्रयास कर रही हैं अपने चड़ी के माध्यम से सजी के जो रंग हैं कप्डे जो उनोंने पहने हुए हैं तो यह है आपका जोत को शैली का चित्र, आपका जोगान प्लेयर्स चित्रकान है दाना प्रिशाद कागज पर बनाया ठाने शताबदी में टेंपरा तक्नीक में और रास्टर संग्राले नहीं दिली में ये चित्र सुरक्षित है तो छे राजकुमारियों को गतिशी गोड़ो पर दिखाया गया वस्तर उनके फैराने हैं जिससे की हवा और गति का हैसास हो रहा है अच्छे छड़िया है उनके पास अपने इंडिविज्वल और जिसकी मदद से वो गेंद को पकड़ने का प्रयास एक ग्राउंड में कर रही है बागी आप लोग पढ़ लेंगे नेक्स्ट है आपका चित्र कूट में भरत राम से मिलते हुए चित्र का नाम शॉट करके अगर बताया जाए तो राम भरत मिलाद बहुत सारी आपरतियों को चित्रकार नहीं हाँ पर बनाया है चित्रकार का नाम है गुमाज जो वाइट ड्रेस में आपको यहाँ पर दिख रही है वो है रानिया और उनकी दासिया क्या हुआ है महाराज दस्रत की ब्लतियों हो गई है और सभी रानिया राम से मिलने के लिए आई है भरत के साथ आई है तो साथ ही साथ उनकी जो गुरुदेव हैं वो भी उनके साथ आय हूए है और इहाँ पर जो भरत है वो आग्रह कर रहे है श्रीक्रेश्ण से चलने और कितने हो के माधिम से दिखाया है? पढ़ लेंगे यहां पर चिक है पाउस कर लेना वीडियो और तब पढ़ लेना अदरवाइस आप लोगों के पास बुक होगी तो यह आपके इस लेबस में आने वाले कुछ चित्र थे जिसके बारे में यहां पर हमने चर्चा की है जाना है राजस्थारी शेही को हमने इस व अपने वर्ट्स में एक्स्प्लेइन कर सके आशा करती हूं वीडियो आपके लिए काफी यूसफुल रहा होगा मेरी वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना सिक्षा प्रभा पर पहली बार आएं सिक्षा प्रभा को सब्सक्राइब गरूर कर ल कर लाइं कर लाइं कर दो कर दो कर दो